So very good morning to everyone. आइए चर्चा करते हैं क्या relationship है breathing और thinking में। <clears throat> देखिए, पहले थोड़ा सा मैंने इस बारे में हिंट दी थी सपने वाले में, लेकिन अब मैं इसको आपको डिटेल में समझाता हूँ। हमारे सारे ऋषि मुनि और योगी इस बात के लिए ज़ोर देते रहे कि कैसे हम अपनी सांस को नियंत्रित करें, प्राण को। जो breathing की प्रोसेस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी से हम चलते हैं। लेकिन वो ये समझ गए थे कि breathing और सोचने में भी कुछ relationship है। कुछ नहीं क्या, सबसे बड़ा relationship यही है। वो जानते थे कि अगर माइंड को स्टिल करना है तो पहले ब्रेथ को स्टिल करना होगा। जब तक ये ब्रेथ स्टिल नहीं होगी तब तक माइंड स्टिल नहीं होगा, उसमें विचार आते रहेंगे। स्टिलिंग the mind का मतलब है bringing a mind to a state of no thought. और थॉट तब तक आते रहेंगे जब तक कि हम सोचते रहेंगे। ये समझ लीजिए आप, ठीक है। अब मतलब जब तक कि हम सांस लेते रहेंगे, जब थॉट तब तक आएगा, विचार तब तक आता रहेगा जब तक आप सांस लेंगे। कारण यह है कि विचार इन्वायरमेंट या एटमॉस्फेयर में मौजूद हैं, इस स्पेस में मौजूद हैं, हवा में मौजूद हैं। और जब हम सांस अंदर लेते हैं तो वो हमारे अंदर जाते हैं नाक से, और फिर वो हमारे दिमाग में बैठते हैं और अरबों खरबों की संख्या में वो हमारे दिमाग को चलाते हैं, ठीक है। अब वो कैसे भी हो सकते हैं, जैसे इस प्रोसेस को, ठीक है, ये हो सकता है ये हमारी बॉडी के जो पोर्स हैं इनसे हो सकता है, इनसे भी ये विचार अंदर घुसते हों। इस बारे में अभी कोई जानकारी मेरे ख्याल से है नहीं, लेकिन ऐसा होता है। हमारी बॉडी भी विचारों को एब्जॉर्ब करती है, या चीज़ों को एब्जॉर्ब करने की टेंडेंसी हमारी बॉडी में भी है। ये जो इतने पोर्स आप देख रहे हैं बॉडी में, अरबों बर billions and trillions of pores, ये भी वही कर रहे हैं, ये भी विचारों को एब्जॉर्ब कर रहे हैं, ठीक है। <clears throat> तो हर, हर समय हमारा ये शरीर और ये नाक से सांस से ही हर समय इस इन्वायरमेंट से कुछ ना कुछ एब्जॉर्ब कर रहा है। इसे कहा जाता है ग्रहण करने की प्रक्रिया, ठीक है। लेकिन हम ग्रहण क्यों कर रहे हैं और इस प्रोसेस को हमें रोकना क्यों है? क्योंकि अगर हम इसको रोकेंगे नहीं तो हम कभी भी हमारा माइंड स्टिल नहीं हो सकता। सारे विचार इन्वायरमेंट में फैले हुए हैं, वो अंदर आ रहे हैं लगातार, they are continuously coming to us, ठीक है। और हमारे दिमाग को बेचैन रखता है, मन को चंचल रखता है। तो अगर हमें उसे कंट्रोल करना है तो हमें अपनी ब्रेथ को कंट्रोल करना होगा। ऋषि मुनि योगियों ने सभी ने इसी चीज़ पर अ, अ, मतलब दिमाग लगाया और उन्होंने अपना ब्रेथ कंट्रोल एक्सरसाइजेस, प्राणायाम ये सब शुरू किया। अनुलोम विलोम कीजिए, कपाल भारती करिए, या जो भी आपको मतलब प्राणायाम आपको लगता है जिससे ब्रेथ कंट्रोल हो सकता है, ठीक है। और ये आप खुद ही करके देख लीजिए, जितना आप एक्सहेल करते जाएंगे, जितना अपने आप को खाली करते जाएंगे हवा से, उतना आपका दिमाग शांत होता जाता है, ठीक है। <clears throat> बहुत बड़े बड़े योगी सांस नहीं लेते हैं, मैं आपको बता दूं, आप ऐसा प्रयास मत करिएगा। बहुत बड़े बड़े योगी सांस को स्थिर कर देते हैं और मन की चंचलता शून्य हो जाती है और माइंड को स्टिल पोजीशन पर, तब वो स्टिल, स्टिलनेस गेन करता है, ठीक है। लेकिन अभी हम इतने बड़े योगी तो हुए नहीं है कि हम अपने माइंड को स्टिल, मतलब सांस ही ना लें, ठीक है। तो जब तक आप सांस लेंगे विचार की स्थिति बनी रहेगी। खैर, उसको कुंभक कहा जाता है। एक स्टेज होती है that is called as kumbhak, उसमें breathing इंटरनल ही चलती रहती है, धड़कन होती नहीं है, अंदर ही breathing पता नहीं कैसे होती है, वो कौन सी मैकेनिज्म है, ये बहुत एडवांस साइंस है जो बहुत ही एडवांस योगी जानते हैं। खैर <clears throat> अगर मैं पहुंचा तो बताऊंगा आपको, ठीक है। खैर ये चीज़ ध्यान, और मैं पहुंच जाऊंगा मुझे मालूम है। खैर ये कोई ख़ास बात नहीं है, तो आप इसको समझ लीजिए कि ब्रीदिंग जो है तो इसीलिए इसीलिए ये relationship डायरेक्ट है। माइंड की स्टिलनेस या सोचने का और सांस का डायरेक्ट लिंकेज है, ठीक है, क्योंकि विचार हवा से उड़ के हमारे अंदर आ रहे हैं। इसलिए आप लगातार प्राणायाम करिए। प्राणायाम से अपने दिमाग में कम विचार लाइए, भोजन हल्का रखिए और <clears throat> अपने आप को जितना हो सके एयर को बाहर को एक्सहेल करिए। रेस्पिरेशन और ब्रीदिंग की जो प्रोसेस है, मतलब वैसे देखिए दो तरीके से हो सकती है। एक में हम अपने चेस्ट को फुला सकते हैं, एक में अपने पेट को फुला सकते हैं। आपको जो पसंद हो करिए। वैसे मेरी राय यही है कि <clears throat> जो पेट वाली ब्रीदिंग है वो ज़्यादा अच्छी है। कुछ लोग चेस्ट में ऐसे फुला करके ब्रीदिंग करते हैं, नहीं, पेट वाली ज़्यादा आसान है। जब देखिएगा किस तरीके की ब्रीदिंग आपके में है, क्योंकि ये भी अलग अलग लोगों पर डिपेंड करती है। कुछ लोगों का जब सांस लेते हैं तो पेट फूलता है, कुछ लोगों का चेस्ट फूलता है, ठीक है। <clears throat> खैर तो इस चीज़ को आप थोड़ा समझेंगे तो इसीलिए ये प्रोसेस है और ये सीधा लिंकेज है, ठीक है, सोचने और सांस लेने में। धन्यवाद। <clears throat>